Hello everyone, welcome to shahi kitchen. मैं हूं smriti और आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही चटपटी स्पाइसी सी नमकीन, जिसे आप चाय के साथ एंजॉय करें या जब मन करे तब खाएं। ये बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है चना दाल। मेरी ये एक कटोरी चना दाल है जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके 3 से 4 घंटे के लिए सोख होने के लिए रख दिया था। 3 से 4 घंटे में ये जो चना दाल होती है वो अच्छे से सोख हो जाती है। सोख होने के बाद हमने एक छन्नी ली है और छन्नी में सारा पानी निकाल कर इस दाल को अच्छे से छन्नी की हेल्प से छान लिया है, ताकि जितना भी एक्स्ट्रा वाटर हो ना वो छन्नी की हेल्प से निकल जाए। हमें खाली इसका जो ऊपरी लेयर पे जो पानी होती है ना, इसको अच्छे से हमें सुखाना है। तो हमने अच्छे से छन्नी में इसे 1 से 2 मिनट छन्नी में ही छोड़ दें। जब भी इसमें से अच्छे से पानी निकल जाए, हल्का हल्का ऊपर से गीलापन हो, तो फिर हम एक टावल लेंगे। किचन टावल है ये मेरा। इसके ऊपर मैंने इसको फैलाकर और थोड़ी देर के लिए सिर्फ 5 मिनट के लिए मैंने पंखे के नीचे इसे छोड़ दिया है। अच्छे से इसे फैलाकर और 5 मिनट के लिए आप पंखे के नीचे छोड़ दें या 5 से 10 मिनट ऐसे भी आप रख देंगे तो अभी गर्मियों के मौसम में ये बहुत जल्दी से, खाली हमें इसका ऊपरी लेयर जो है ना उसे सुखाना है, ज़्यादा इसे ड्राई नहीं करना है। ये 5 मिनट में बिल्कुल सूख गई है। अब मैंने एक पैन लिया है, पैन में मैंने ऑयल लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग ऑयल ले सकते हैं। ऑयल को मैंने चेक किया है, ऑयल मीडियम गर्म होना चाहिए। देखिए मैंने एक दाना जब डाला ना तो अच्छे से फ्लो होके ये ऊपर आ रहा है, तो इतना ही गर्म हमको ऑयल चाहिए। जब ऑयल इतना गर्म हो गया है तो हमने इसके अंदर जो अपनी ड्राई वाली रखी थी ना ये चना दाल जो मैंने सोख करके ड्राई किया था, उसको हमने डाल दिया है। और सभी चना दाल को डाल के अच्छे से हम इसे तब तक फ्राई करेंगे जब इसमें से बिल्कुल अच्छे से मॉइस्चर निकल नहीं जाएगा। और इसे लगातार चलाते रहिए, इसको चलाना बिल्कुल मत छोड़िए। और फ्लेम को ना आप मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे हमें इसको भुनने में लगभग 5 से 7 मिनट का टाइम लगेगा। जैसे अभी इसमें बहुत सारा मॉइस्चर है, पर जब आप इसे तोड़ेंगे ना तो इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं लगेगा। तो इतना हमें इसे भुनना है। भुनने में आराम से भुनिए, 5 से 7 मिनट का टाइम लगेगा। फ्लेम को मीडियम रखिए और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे भुनिए ताकि ये चारों साइड से अच्छे से क्रिस्प हो जाए। देखिए मैं इसे चेक कर रही हूँ बीच बीच में कि ये हुए कि नहीं हुए हैं। अब देखिए मेरा ये अच्छे से भुन के तैयार हो गया है। और अब एक छन्नी की हेल्प से ना हम इस तरह से दालों को अच्छे से लेंगे ताकि जो छन्नी में एक्स्ट्रा ऑयल जो होगा ना वो इसमें से अच्छे से निकल जाएगा। इस तरह से मैंने सभी दाल जो है वो भुनकर तैयार हो गई है। और इसका कलर ना हमको ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, ये हल्का सा बस दाल का कलर हल्का सा चेंज हुआ है, हल्का सा गोल्डन हुआ है, इतना ही करना है। अगर हाई फ्लेम पे आप करेंगे तो आपकी दाल जल जाएगी, इसलिए फ्लेम को मीडियम ही रखें। और मैंने सभी दाल को निकाल लिया है। इसके साथ ही मैंने एक कटोरी मूंगफली ली है।
और मूंगफली को भी मैंने सेम पैन में अच्छे से ये 2 से 3 मिनट में फ्लेम को इस लो टू मीडियम ही रखें, फ्लेम को हाई ना रखें। 2 से 3 मिनट में मूंगफली भी हमारी भुनकर तैयार हो जाएगी। आप अगर चाहते हैं तो इसके साथ और ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी ले सकते हैं, पर मैंने आज सिर्फ 2 चीज़ों से ही ये नमकीन बनाई है तो मैं सिर्फ 2 चीज़ ले रही हूँ। और इस नमकीन को भी मैंने अच्छे से इस छन्नी में निकाल लिया है। 2 से 3 मिनट इसको फ्राई करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे इस तरह से। और निकालने के बाद ना हम इन दोनों चीज़ों को अच्छे से इसमें से ऑयल इसको एक टिश्यू पेपर पे निकालेंगे ताकि ये ऑयल अच्छे से इसमें से निकल जाए। और निकालने के बाद इसको अच्छे से ठंडा करेंगे, बिल्कुल अच्छे से ठंडा होना चाहिए। देखिए मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लिया। ठंडा होने के बाद इसमें हम कुछ अपने ड्राई मसाले ऐड करेंगे जिससे इसका टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा। तो चलिए इसके मसाले डालना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है इसमें ये आधा चम्मच हमारा नमक है, जो हम रेगुलर नमक जो हम यूज़ करते हैं। ये मेरा भुना हुआ जीरे का पाउडर है, मैंने 1/4 चम्मच लिया है। ये चाट मसाला है, इसे भी मैंने 1/4 छोटी चम्मच ली है। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से मसाले ऐड कर सकते हैं। ये कुटा हुआ काली मिर्च है, ये मैंने ऐड किया है इसके अंदर। 1-2 चुटकी कुटा हुआ काली मिर्च लिया है, कुटी हुई ले, कुटी हुई का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। इसके साथ ही ये मेरा गरम मसाला है जिसे मैंने 1/4 चम्मच लिया है। और हमने इसके साथ लिया है थोड़ा सा काला नमक है ये मेरा, ये भी मैंने 1/4 चम्मच लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें सफ़ेद नमक भी लिया है, तो काला नमक मैं सिर्फ 1/4 चम्मच ही डाल रही हूँ। और इसके साथ ही मैं इसमें इसको थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए मैं ले रही हूँ इसके साथ ही ये मेरा लाल मिर्च पाउडर है। आप अपने अकॉर्डिंग मिर्ची डाल सकते हैं, अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो ज़्यादा मिर्ची ऐड कर सकते हैं। और इन सभी को हमने अच्छे से स्पून की हेल्प से मिक्स कर लेना है। और ये हमारी बिल्कुल चटपटी एकदम माउथ वाटरिंग वाली जो होती है ना, वो नमकीन बिल्कुल तैयार है। मार्केट वाली नमकीन में बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स होते हैं और बहुत सारा केमिकल भी होता है, तो उससे बचें और घर पर ही चटपटी नमकीन तैयार करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और मुझे ज़रूर बताएं आपको ये नमकीन कैसे लगी। Thank you.